सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव की भतीजी और पूर्व सांसद धर्मेंद्र यादव की बहन संध्या यादव समाजवादी पार्टी का गढ़ कहे जाने वाले mainpuri जिले में भाजपा का कमल नहीं खिला सकीं। जिला पंचायत चुनाव में सैफई परिवार की बेटी की हार से जहां सपाई खेमे में खुशी है तो वहीं भाजपा नेता मायूस हैं। संध्या को सपा प्रत्याशी ने 1907 मतों से हराया है। mainpuri को सपा का गढ़ माना जाता है। पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव यहां से सांसद हैं। चार में से तीन विधानसभा सीटों पर सपा काबिज है। जिला पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी पर भी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से सपा का कब्जा है। मुलायम की भतीजी को भाजपा ने टिकट दिया था, लेकिन संध्या जीत दर्ज नहीं कर सकीं। निवर्तमान जिला पंचायत अध्यक्ष संध्या यादव की कुर्सी भाजपा ने ही बचाई थी। संध्या यादव के पति अनुजेश प्रताप यादव के भाजपा में शामिल होने पर सदर सीट से सपा विधायक राजकुमार उर्फ राजू की अगुवाई में एक धड़ा उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया था। अविश्वास प्रस्ताव के दौरान भाजपा ने संध्या को समर्थन देकर उनकी कुर्सी बचाई थी। भाजपा समर्थित प्रत्याशी संध्या यादव घिरोर ब्लॉक के वार्ड 18 से जिला पंचायत सदस्य पद की प्रत्याशी थीं। इस वार्ड से कुल सात प्रत्याशी मैदान में थे। सपा समर्थित Pramod Kumar ने भाजपा समर्थित संध्या यादव को 1907 वोटों से पराजित किया है। Pramod Kumar को 7,905 और संध्या यादव को पाँच हज़ार नौ सौ अट्ठानवे वोट मिले हैं। सपाई खुश हैं कि संध्या की हार से उनकी अध्यक्ष के पद पर दावेदारी नहीं रही। वहीं भाजपा में चिंता ये है कि अब उसे मजबूत दावेदार तलाशना पड़ेगा।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।